अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है, इस्तकबाल है आपका abrin academy में। आज हम दसवीं जमात का bridge course का पैंतालीसवें दिन का निसाब पढ़ने वाले हैं। ये हमारी bridge course की तीसरी और आखिरी टेस्ट है जो कि तीस मार्क्स पर मुश्तमिल है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक है, दर्ज ज़ैल सवालों के दिए हुए कसीर मुतबादिल जवाब में से दुरुस्त जवाब मुंतखब कीजिए। उसमें पहला सवाल है, ज़ैल में से तबई अदद का सेट कौन सा है? तो तबई अदद जो है तो एक से शुरू होता है। इसका जवाब जो है तो बी ऑप्शन सही जवाब है, एक दो तीन लातादाद अदद। फिर सवाल नंबर दो है, अगर पी बराबर तीन हो तो कसीर रुकनी पी की दूसरी तफरीक नौ की कीमत खाली जगह होगी। पी बराबर अगर तीन है तो पी की दूसरी तफरीक नौ की कीमत क्या होगी, ये आपको बताना है। तो इस मसावत में पी बराबर तीन रखेंगे तो क्या क्या हो जाएगा, पी की दूसरी है यानी तीन की दूसरी हो जाएगा, तीन की दूसरी नौ तफरीक नौ कितना आ जाएगा, सिफर आ जाएगा। इसी तरह तीसरा सवाल है, अगर दो मुतगय्यरी मसावत x जमा वाई बराबर चार के लिए x बराबर दो हो तो y की कीमत मालूम कीजिए। अगर x बराबर दो है तो y बराबर क्या होगा ये आपको बताना है। मसावत x जमा y बराबर चार है, x की कीमत रखेंगे तो y की कीमत जो है तो उस पर से आपको हासिल हो जाएगी और उसका जवाब आएगा दो। फिर अगला सवाल है, खाली जगह ज़रबतुल अज़ला के मुतसिला ज़िलों की तमाम जोड़ियाँ मुतमासिल होती है। तो ऐसा कौन सा ज़रबतुल अज़ला है जिसके मुतसिला ज़िलों की जोड़ियाँ जो है तो मुतमासिल होती है, तो यह आप लोग लिख सकते हो। उसके बाद वाला सवाल है, तीन मुख्तलिफ़ नुकात को शामिल करने वाले कितने खतूत होते हैं। तीन अलग अलग नुक्ते हैं और उनको शामिल करने वाले जो है तो कितने खतूत खींचे जा सकते हैं वो आपको लिखना है। उसके बाद वाला सवाल है, एक मुसल्लस के दो ज़िले पाँच सम और एक अशारिया पाँच सम हो तो मुसल्लस के तीसरे ज़िले की लंबाई खाली जगह नहीं होगी। तो एक मुसल्लस के दो ज़िले दिए हुए हैं, एक पाँच सम है, दूसरा एक अशारिया पाँच सम है और आपको तीसरे ज़िले की लंबाई जो है तो इसमें से क्या होगी वो बताना है। फिर सवाल नंबर दो है, ज़ैल के ज़िमनी सवालात हल कीजिए। उसमें पहला सवाल है, दो और आठ का हिंसी वस्त मालूम कीजिए। तो ये ज़ाब्ते की मदद से आपको हिंसी वस्त मालूम करते आएगा। फिर सवाल नंबर दो है, एक्स की दूसरी तफरीक पच्चीस के अज्जा ज़रबी कीजिए। इसको भी आप जो है तो ज़ाब्ते का इस्तेमाल ए जमा बी ए तफरीक बी वाला जो ज़ाब्ता है उसका इस्तेमाल करके हल कर सकते हो। सवाल नंबर तीन है, मुतवाज़िल अज़ला के एक ज़ाविये की पैमाइश चालीस दर्जा है, इसके मुतसिला ज़ाविये की पैमाइश कितनी होगी।
तो मुतवाज़ी अज़ला जो है उसमें एक जाविया अगर चालीस है तो उससे जुड़कर बनने वाला जो दूसरा जाविया है उसकी पैमाइश कितनी होगी ये आपको बताना है। फिर सवाल नंबर चार है, मुसल्लस पी क्यू आर में अगर जाविया आर बड़ा है जाविया क्यू से तो दर्ज ज़ैल में से कौन सा बयान दुरुस्त है? तो चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से कोई एक जो है तो सही है, वो आपको लिखना है। फिर सवाल नंबर तीन है, ज़ैल के ज़िमनी सवालात हल कीजिए। पहला सवाल है, अगर ए बटे बी बराबर पाँच बटे तीन हो तो ए जमा बी बटे ए तफरीक बी की कीमत मालूम कीजिए। फिर सवाल नंबर दो है, मसावत एक्स तफरीक वाई बराबर ग्यारह के कोई दो हल लिखिए। इसी तरह सवाल नंबर तीन है, कसीर रुकनी एक्स की दूसरी तफरीक तीन एक्स तफरीक अट्ठाईस के अज्जाए ज़रबी कीजिए। तो अज्जाए ज़रबी के तरीके से जो है तो इसको हल करना है। फिर सवाल नंबर चार है, कीमत मालूम कीजिए। पाँच साइन थर्टी जमा थ्री टेन फोर्टी फाइव, इसकी जो है तो आपको क्या करना है, कीमत मालूम करना है। साइन थर्टी और टेन फोर्टी फाइव की कीमतें रखना है और उसके ऊपर से जो है तो कीमतें मालूम करना है। फिर सवाल नंबर पाँच है, ज़ैल के नुकात किस रबे या महवर पर वाक़ है लिखिए। उसमें पहला है नुक्ता ए, उसके मुहद्दिद बारह सीफर, तो ये कहाँ पर वाक़ होगा, किस महवर पर होगा, यह आपको लिखना है। इसी तरह सवाल नंबर दो है बी, नुक्ता बी के मुहद्दिद है तफरीक पाँच तफरीक दो, ये किस रबे में रहेगा ये आपको बताना है। सवाल नंबर तीन है नुक्ता सी, उसके मुहद्दिद है दो और दस, और इसी तरह नुक्ता डी के मुहद्दिद है पंद्रह और तफरीक अठारह, तो यह आपको किस रबे में रहेगा ये बताना है। सवाल नंबर छः है, एक दायरे का निस्फ़ कुतर दस सम है और वित्र की लंबाई सोलह सम है, तो इस वित्र का मरकज़ से फासला मालूम कीजिए। तो दायरे की शक्ल बनाइए, उसके अंदर जो है तो निस्फ़ कुतर दिया हुआ है, वित्र दिया हुआ है, उस हिसाब से आपको मरकज़ से वित्र का जो फासला है वो आपको मालूम करना है। तो मुसल्लस की शक्ल बनेगी, फिसागोरस के मसले का इस्तेमाल करके आप इस सवाल को हल कर सकते हो। फिर उसके बाद वाला सवाल है, शक्ल में ख़त एल मुतवाज़ी ख़त एम और ख़त एन मुतवाज़ी ख़त पी हो तो शक्ल में दी हुई मालूमात की मदद से जाविया ए, जाविया बी और जाविया सी की पैमाइशें मालूम कीजिए। तो यहाँ पर जो जावियों की जोड़ियों के बारे में हमने पढ़ा था उसके ऊपर से ये सवाल आप लोग हल कर सकते हो। फिर उसके बाद सवाल नंबर चार है, ज़ैल के ज़िमनी सवालात हल कीजिए। उसमें पहला सवाल है, ज़ैल की हमज़ाद मसावत हल कीजिए। दो एक्स जमा तीन वाई बराबर अठारह, एक्स जमा वाई बराबर सात। तो ये मुतगय्यर का अखराज करके जो हल करने का तरीका है उसकी मदद से आप ये पहला सवाल हल कर सकते हो। फिर सवाल नंबर दो है, क़ायमतुज़-ज़ाविया एक मुसल्लस एक्स वाई जेड में ज़ाविया एक्स नव्वद दर्जा है, वाई जेड बराबर सत्रह सम, एक्स जेड बराबर आठ सम हो तो sine y cos y tan y sine z cos z tan z मालूम कीजिए। तो एक्स जेड और वाई जेड आपको दिया हुआ है, वो जाविया एक्स नव्वद दर्जा है। तो फीसागोरस के मसले का इस्तेमाल करके पहले एक्स वाई की कीमत मालूम कीजिए और फिर जो निस्बतें हैं साइन निस्बत, कॉस निस्बत और टैन निस्बत, इसके जो ज़ाब्ते हैं उसकी मदद से जो है तो इस सवाल का जवाब आप लोग लिख सकते हो। ये जितने भी सवालात इस टेस्ट के अंदर पूछे गए हैं, हर सवाल के ऊपर जो है तो वीडियो बने हुए हैं। उन वीडियो का इस्तेमाल करके आप जो है तो इस टेस्ट को हल कर सकते हो। अगर आपको कोई परेशानी आती है, कोई सवाल हल करने में मुश्किल आती है, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।